नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Free Education और इस वीडियो में आपके लिए चर्चित खिलाड़ी, अभी तक जितने भी प्लेयर हैं जो चर्चाओं में रहे हैं, जो आप क्रिकेट और जो बड़े-बड़े गेम्स होते हैं उनको तो आप जानते हैं, लेकिन आप ना उन प्लेयर को नहीं जानते जो कुश्ती करते हैं, जो भारोत्तोलन करते हैं, जो चेस खेलते हैं, जो मुक्केबाजी करते हैं। लेकिन एग्ज़ाम में आपके लिए कोई रोहित शर्मा नहीं पूछेगा, आपसे एग्ज़ाम में अमन सहरावत पूछे जाएंगे, आपसे एग्ज़ाम में मनु भाकर पूछी जाएंगी, स्वप्निल कुसाले पूछे जाएंगे, मीराबाई चानू पूछी जाएंगी। तो इनके बारे में आपको मालूम होना चाहिए और ये चर्चाओं में भी रहते हैं। लेकिन इनके अलावा भी बहुत सारे प्लेयर्स हैं जो चर्चाओं में ज़्यादा नहीं रहते, लेकिन वो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो इसीलिए मैंने 100 क्वेश्चन, टोटल 100 खिलाड़ियों के बारे में, उससे ज़्यादा खिलाड़ियों के बारे में यहाँ पर चर्चा की है, जिससे कि आप उनके बारे में जान पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये चर्चाओं में अभी बहुत ज़्यादा है। इनका नाम है अमन सहरावत। अमन सहरावत निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो अमन सहरावत कुश्ती खेल से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पेरिस ओलंपिक 2024 में इन्होंने सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल प्रतिस्पर्धा जो इनकी हुई थी उसमें कांस्य पदक इन्होंने जीता है। और ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है, दो प्रकार के ओलंपिक होते हैं, एक ग्रीष्मकालीन और एक शीतकालीन। तो पेरिस ओलंपिक 2024 वाला ये हो रहा है ग्रीष्मकालीन और कल इसका समापन है। मैं कोशिश करूंगा कल आपको इसकी बेहतरीन वीडियो प्रोवाइड कराऊं जिसमें हिस्ट्री और जो अभी इस बार घटना घटी है, भारतीय प्लेयरों ने किस प्रकार से परफॉर्मेंस किया, सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट और साथ-साथ एमसीक्यू उसमें कवर करूंगा। तो उम्मीद करूंगा आप उस वीडियो को देखेंगे और मैं कल ही शाम तक आपको प्रोवाइड कराने की उस वीडियो को कोशिश करूंगा। ग्रीष्मकालीन खेलों में जो समर ओलंपिक हुए हैं उनमें भारत के सबसे कम उम्र के पदक विजेता अमन सहरावत बन गए हैं, ध्यान रखिएगा, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है विनेश फोगाट, वे बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रही, पॉलिटिकल जो न्यूज़ है उसमें छाई रही हैं। तो विनेश फोगाट किस किस खेल से संबंधित है? आप सभी जानते होंगे ये कुश्ती से संबंधित है। और पेरिस ओलंपिक 2024 में कुश्ती फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय पहलवान विनेश फोगाट बन गई थी, लेकिन किस्मत खराब थी। जब फाइनल का वेट जब नापा जाता है, 50 किलोग्राम की कैटेगरी में खेल रही थी, तो वेट जब किया जा रहा था तो उसमें ये 100 ग्राम, 100 ग्राम ज़्यादा आ गई, जिसकी वजह से इनको ओलंपिक से बाहर कर दिया गया और अभी ये अपने सिल्वर मेडल के लिए इन्होंने केस डाल रखा है, अगर इसमें जीतती हैं तो इनको सिल्वर मेडल मिल सकता है। तो वेट कैटेगरी की वजह से डिस्क्वालीफाई हुई हैं, 100 ग्राम इनका ज़्यादा वजन आ गया था। अगला क्वेश्चन, मनु भाकर निम्न में से किस खेल से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट मनु भाकर, क्योंकि इन्होंने दो पदक एक ही एक ही ओलंपिक में जीते हैं और ऐसा करने वाली आज़ाद भारत की ये पहली प्लेयर और पहली महिला प्लेयर बन चुकी हैं। मनु भाकर निशा, निशानेबाज करती हैं, निशानेबाज हैं और मनु भाकर ओलंपिक खेलों में एक संस्करण में दो पदक जीतने वाली स्वतंत्र भारत की पहली एथलीट बन गई हैं। अब स्वतंत्र भारत क्यों कह रहा हूं? क्योंकि पेरिस ओलंपिक 1900, जब 1900 में पेरिस ओलंपिक हुआ था उस समय पर भारत के एक स्प्रिंटर थे, रनर थे, जिन्होंने एक ही एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीते, लेकिन वो एंग्लो भारतीय थे। इसलिए भारत की बात करें, आज़ाद भारत की, तो ये पहली ही है, ठीक। और मनु भाकर सरबजोत सिंह के साथ जब टीम स्पर्धा हुई उसमें 10 मीटर की जो स्पर्धा हुई उसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल और जो इंडिविजुअल था उसमें भी इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता। तो दो मेडल एक ही ओलंपिक में जीतने वाली ये पहली आज़ाद भारत की प्लेयर बन चुकी हैं ओलंपिक में। अगला क्वेश्चन, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है? नीरज चोपड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नीरज चोपड़ा जो कि भाला फेंक से संबंधित है और इन्होंने भाला फेंक को बहुत ज़्यादा प्रचलित कर दिया है भारत में। तो भाला फेंक जिन्होंने इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल हासिल किया था और नीरज चोपड़ा पेरिस ओलंपिक में सिल्वर मेडल इन्होंने हासिल कर लिया है। और नीरज चोपड़ा स्वतंत्र भारत में ओलंपिक में दो पदक जीतने वाले पहले ट्रैक फील्ड एथलीट बन चुके हैं। ध्यान रखिएगा, ट्रैक फील्ड एथलीट ये पहले बने हैं। वैसे दो लगातार ओलंपिक में मेडल जीतने वाले हमारे पहलवान जो सुशील कुमार थे वो भी जीत चुके थे और साथ-साथ बैडमिंटन की खिलाड़ी उन्होंने भी यहाँ पर जीत दर्ज की थी, उनका नाम पीवी सिंधु है। पीवी सिंधु भी 2016 में जो ओलंपिक हुआ और 2020 वाला 21 में ओलंपिक हुआ, दोनों में इन्होंने उन्होंने भी मेडल जीते थे और ये भी ऐसे ही प्लेयर बन चुके हैं जिन्होंने लगातार दो ओलंपिक में मेडल्स जीते हैं। अगला क्वेश्चन, स्वप्निल कुसाले। स्वप्निल कुसाले निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो स्वप्निल कुसाले ये भी इस बार यहाँ पर मेडल जीते हैं और ये शूटिंग से संबंधित है, आप यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे। ये 29 वर्षीय पेशेवर भारतीय निशानेबाज हैं जिन्होंने 2024 पेरिस ओलंपिक में पुरुषों की 50 मीटर राइफल 3P स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। यह ओलंपिक के शूटिंग श्रेणी में पदक जीतने वाले पहले भारतीय निशानेबाज बन चुके हैं, ध्यान रखिएगा। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन, मीराबाई चानू निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो मीराबाई चानू ये भारत्तोलक हैं, ये भार उठाती हैं और इनके बारे में आपको पता होगा टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने स्टार्ट किया था भारत को मेडल दिलवाने से, सिल्वर मेडल जीती थी। इस बार ये चूक गई और फोर्थ पायदान पर रही हैं मीराबाई चानू। साजन प्रकाश किस खेल से संबंधित हैं? तो साजन प्रकाश ये तैराक हैं, ये तैराकी करते हैं और ये भी बहुत ज़्यादा प्रचलित अपनी फील्ड के प्लेयर हैं। इनके बारे में ज़रूर जानना चाहिए क्योंकि ये हमारी पैरालंपिक में प्रेसिडेंट के रूप में भी इन्होंने काम किया। दीपा मलिक निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो ये पैरा एथलीट हैं। कौन है? पै, पैरा एथलेटिक्स से बिलोंग करती हैं और ये पैरा जो हमारे संस्था होती है, पैरा ओलंपिक की जो संस्था होती है, पैरा एथलीट्स की जो संस्था है, उसकी ये डायरेक्टर के रूप में भी इन्होंने कार्य किया है, माफ़ कीजिएगा, प्रेसिडेंट के रूप में भी इन्होंने कार्य किया है। अगला क्वेश्चन, श्रेयसी सिंह निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो श्रेयसी सिंह निशानेबाज हैं और यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं, पेरिस ओलंपिक में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। अगला क्वेश्चन, अदिति अशोक निम्न में से किस खेल से संबंधित है? और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अदिति अशोक, क्योंकि भारत में इकलौती ऐसी प्लेयर है जो, जो ऐसा गेम खेलती हैं जिससे इन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रचलित किया। भारत में इकलौती लगभग जो फेमस हैं, गोल्फ ये खेलती हैं और अदिति अशोक गोल्फ से रिलेटेड हैं। जो राष्ट्रमंडल खेल हुए थे उन, उसमें इन्होंने पदक भी जीते थे। अगला क्वेश्चन, विश्वनाथ आनंद निम्न में से किस खेल से संबंधित है? विश्वनाथन आनंद भारत के पहले, पहले ग्रैंड मास्टर भी रहे और ग्रैंड मास्टर हैं और ये शतरंज से बिलोंग करते हैं। आप इनके सामने शतरंज को देखकर समझ सकते हैं। तो हर्षित राजा किस निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो इनके सामने भी शतरंज रखा है, तो ये शतरंज से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन, किदाम्बी श्रीकांत निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो किदाम्बी श्रीकांत बैडमिंटन आप देखकर समझ गए होंगे, ये बैडमिंटन से संबंधित हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही। सीमा पुनिया निम्न में से किस खेल से संबंधित है? सीमा पुनिया ये संबंधित है डिस्कन थ्रोअर से। किसके? किससे? डिस्कन थ्रोअर से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, ये प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। और जेरेमी लाल लिंगुआ, जेरेमी लाल लिंगुआ निम्न से किस खेल से संबंधित हैं? तो ये भारत्तोलक से संबंधित हैं और ये भी बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहते हैं, इनके बारे में ज़रूर याद रखिएगा। ये है सुमित अंतिल निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो सुमित अंतिल ये भाला फेंक है और ये भाला ये पैरा एथलीट हैं और यहाँ पर ये भाला फेंकते हैं उसमें और बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहे। ध्यान रखिएगा, इन्होंने टोक्यो में जो पैरा ओलंपिक हुआ था उसमें गोल्ड मेडल जीता था। अगला क्वेश्चन, मनीष नरवाल निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो मनीष नरवाल ये पैरा शूटर हैं। ध्यान रखिएगा, ये भी लास्ट जो ओलंपिक हुआ था पैरा ओलंपिक, उसमें इन्होंने मेडल जीता था। अरपिंदर सिंह निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो अरपिंदर सिंह ये ट्रिपल जंपर हैं। कौन? ट्रिपल जंपर हैं और ये अरपिंदर सिंह इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, सिमर, सिमरनजीत कौर, सिमरनजीत कौर निम्न खेल में से किससे संबंधित हैं? तो सिमरनजीत कौर ये बॉक्सिंग से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन, शिखर धवन, इन्होंने चर्चाओं में क्यों रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है, इसीलिए चर्चाओं में है। और ये क्रिकेट से संबंधित है, काफ़ी समय से क्रिकेट भारत के लिए नहीं खेले हैं, ये, ये आपको आईपीएल में खेलते हुए दिख जाएंगे, लेकिन अभी इन्होंने इंटरनेशनल खेल से संन्यास ले लिया है। अगला क्वेश्चन, वंदना कटारिया किस खेल से संबंधित है? तो वंदना कटारिया ये हॉकी से संबंधित है, आप इनको हॉकी स्टिक से पहचान सकते हैं। अगला क्वेश्चन, संदीप नरवाल ये किससे संबंधित है? तो संदीप नरवाल कबड्डी क्षेत्र के सबसे प्रसिद्ध खिलाड़ियों में से एक है और बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहते हैं। ये अपनी रेड वगैरह के लिए काफ़ी जाने जाते हैं, तो संदीप नरवाल के बारे में याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, विराट कोहली निम्न में से किस खेल से संबंधित है? इजी क्वेश्चन है, विराट कोहली क्रिकेट से संबंधित है। अभी इन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट से, टी ट्वेंटी जो क्रिकेट फॉर्मेट है उसे संन्यास की घोषणा कर दी है। साक्षी कुमारी किस खेल से संबंधित है? तो साक्षी कुमारी, यहाँ पर आप इनको देख पा रहे होंगे, ये कबड्डी से संबंधित एक खिलाड़ी हैं। और साक्षी मलिक किससे संबंधित है? तो साक्षी मलिक कुश्ती से संबंधित है, वो भी जो 2016 में हुआ, 16 में ओलंपिक हुआ था रियो डे जेनेरियो में, उन्होंने वहां पर मेडल प्राप्त किया था, ब्रॉन्ज। अगला क्वेश्चन, अंचत शरत कमल बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहते हैं। अंचत कर शरत कमल ये निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो ये टेबल टेनिस से संबंधित है और पेरिस ओलंपिक 2024 का जो हुआ उसमें इन्होंने भारत के ध्वजवाहक के रूप में शिरकत की, जिसकी वजह से जिसकी वजह से चर्चाओं में रहे। और इनके साथ पीवी सिंधु थी जो कि इनके साथ ध्वजवाहक के रूप में कार्य कर रही थी। अगला क्वेश्चन, रानी रामपाल निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो रानी रामपाल ये हॉकी से संबंधित है और भारत की हॉकी की ये कैप्टन भी हैं और इसीलिए बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रही हैं। अगला क्वेश्चन, अवनी लेखारा ये कौन, ये किस खेल से संबंधित है? तो ये निशानेबाज है, पैरा निशानेबाज, और इन्होंने भारत को दो टोक्यो पैरालंपिक में मेडल दिलाया था और साथ-साथ जो कॉमनवेल्थ गेम हुए थे उसमें भी, रिसेंट वाले, उसमें भी इन्होंने भारत को मेडल दिलवाया, इसीलिए चर्चाओं में रही।
अगला क्वेश्चन, पंकज आडवाणी, पंकज आडवाणी किस खेल से संबंधित हैं? तो पंकज आडवाणी ये बिलियर्ड्स खेलते हैं और इन्होंने लगातार एशियन बिलियर्ड्स जो गेम होते हैं उनको जीतकर अपने में रिकॉर्ड बनाया, लेकिन इस बार जो 2024 में बिलियर्ड्स का गेम हुआ उसमें ये हार गए। अगला क्वेश्चन, सागर कैलाश ओवलकर, सागर कैलाश ओवलकर किस खेल से संबंधित हैं? तो ये मल्ल मल्लखंब से संबंधित हैं। किससे? मल्लखंब गेम होता है उससे ये रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन, ओम प्रकाश मिठारवाल, ओम प्रकाश मिठारवाल ये किससे रिलेटेड है? तो ये शूटिंग से रिलेटेड है। किससे? शूटिंग से संबंधित ये खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, श्रीजा अकुला, श्रीजा अकुला ये किससे रिलेटेड है? टेबल टेनिस आप देख पा रहे होंगे, तो टेबल टेनिस से रिलेटेड ये खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, विकास ठाकुर ये किससे रिलेटेड है? तो विकास ठाकुर ये वेट लिफ्टिंग से रिलेटेड खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, केल्विन किप्टम ये किस खेल से संबंधित है? तो भारतीय नहीं है केल्विन किप्टम, और ये संबंधित है किससे? तो ये एक एथलीट है और ये रनिंग करते हुए आपको नजर आ जाएंगे। ठीक, अगला question, Daniil Medvedev, Daniil Medvedev किससे रिलेटेड है? तो ये अभी रिसेंटली में चर्चाओं में क्यों रहे? क्योंकि ये ग्रैंड स्लैम खेलते हैं और आपने कई बार इनको राफेल नडाल और नोवाक जोकोविच जो कि टेनिस के बेहतरीन खिलाड़ी हैं उनके खिलाफ फाइनल खेल, खेलते हुए देखा होगा और इन्होंने कई ग्रैंड स्लैम जीत भी लिए और ये टेनिस से खिला, टेनिस से रिलेटेड एक खिलाड़ी हैं, इसीलिए इनको ध्यान रखिएगा। लसिदा, लसिदा डेमस ये किससे रिलेटेड खिलाड़ी हैं? तो लसिदा डेमस ये एक प्रक-, ये एक धावक हैं और ये अमेरिकन खिलाड़ी हैं लसिदा डेमस, और ये अभी, अ, इन्होंने सेवानिवृत्त हो चुकी हैं, मतलब इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। अगला क्वेश्चन, सैम करेन ये निम्न में से किस खेल से संबंधित है? बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहते हैं। इंग्लैंड के ये लेफ्ट, अ, मतलब, अ, लेफ्ट, अ, लेफ्ट आर्म बॉलर हैं, स्पिन बॉलिंग करते हैं और साथ-साथ कभी-कभी बल्ले से भी कमाल कर देते हैं। क्रिकेट के ये खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, संजीता चानू निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो संजीता चानू ये भारोत्तोलक करती हैं, भार उठाती हैं। अगला क्वेश्चन, सयांतन दास, कौन? सयांतन दास ये किस खेल से संबंधित हैं? तो ये एक शतरंज खिलाड़ी हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है, आप शतरंज यहाँ पर देखकर पहचान भी सकते हैं। अगला क्वेश्चन, सलीमा टेटे ये निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो सलीमा टेटे ये हॉकी से रिलेटेड खिलाड़ी हैं, सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, रोहन बोपन्ना निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो रोहन बोपन्ना ये टेनिस के खिलाड़ी हैं और, ये टेनिस के खिलाड़ी हैं। साथ-साथ आप इनको ये याद रखिएगा कि अभी इनको हॉल ऑफ फेम में भी शामिल किया गया है रोहन बोपन्ना को, इसीलिए चर्चाओं में भी रहे हैं। अगला क्वेश्चन, शुभमन गिल निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? पिछले साल इन्होंने काफ़ी बेहतरीन बैटिंग की भारत के लिए, साथ साथ हर फॉर्मेट में इन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया, इसीलिए चर्चाओं में रहे। अगला सचिन तेंदुलकर इनको कहा जा रहा था या विराट कोहली कहा जा रहा था, और ये क्रिकेट से संबंधित खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, लक्ष्य सेन निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? इस साल लक्ष्य सेन, जिन्होंने भारत को लगभग बैडमिंटन में बेहतरीन परफॉर्मेंस करके दिखाया है, ओलंपिक में इन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया और अपने परफॉर्मेंस से न्यूज़ में लगातार बने रहे हैं, बैडमिंटन से रिलेटेड ये खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, अमित पंघाल निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो अमित पंघाल मुक्केबाजी से संबंधित ये एक खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, सुशीला देवी निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो सुशीला देवी निम्न में से ये जूडो जूडो करते हैं और जूडो से ये संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन, बीसी सुरेश निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो बीसी सुरेश ये कबड्डी से रिलेटेड एक बेहतरीन खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, तरुण ढिल्लो निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो तरुण ढिल्लो ये पैरा बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं और लगातार ये चर्चाओं में रहते हैं। अगला क्वेश्चन, डी गुकेश, इनको तो ज़रूर जानते होंगे, निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? और भारत में सभी चेस प्लेयरों में एक समय में पहले रैंक पर आ गए थे और ये शतरंज से रिलेटेड ये खिलाड़ी हैं। दुनिया की बात नहीं कर रहा हूँ, भारत की बात कर रहा हूँ। भारत में सभी शतरंज खिलाड़ियों में पहली पोजीशन इन्होंने पहली रैंक प्राप्त कर ली थी, इसीलिए चर्चाओं में रहे हैं। अगला क्वेश्चन, स्वस्थ स्वस्ति सिंह निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? स्वस्ति सिंह ये साइकिलिस्ट हैं और ये साइकिलिस्ट हैं और ये साइकिलिस्ट के लिए चर्चाओं में रहती हैं, इसीलिए इनके बारे में जानिए। मनप्रीत सिंह निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? मनप्रीत सिंह ये हॉकी से संबंधित हैं, ये भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कैप्टन हैं और इनकी बात करें तो टोक्यो ओलंपिक में भी इनकी अगुवाई में भारत ने ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त किया और यहाँ पर भी जो इस बार पेरिस ओलंपिक हो रहा है वहाँ पर भी यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल हॉकी टीम को प्राप्त हुआ है। मनप्रीत सिंह ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, राफेल नडाल निम्न में से किस खेल से संबंधित है? अभी दुनिया में ग्रैंड स्लैम होते हैं, चार ग्रैंड स्लैम, एक ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड स्लैम, दूसरा फ्रेंच, तीसरा विंबलडन और चौथा यूएस। इन चारों ग्रैंड स्लैम में सबसे ज़्यादा बार किसने ग्रैंड स्लैम जीता है? तो नोवाक जोकोविच का नाम आएगा। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए दूसरे रैंक पर कौन है, तो दूसरे रैंक पर सबसे ज़्यादा बार इन ग्रैंड स्लैम को जीतने वाले राफेल नडाल हैं। राफेल नडाल स्पेन से बिलोंग करते हैं और ये टेनिस के खिलाड़ी हैं, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर नोवाक जोकोविच की बात हुई तो दुनिया में सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने वाले ये खिलाड़ी हैं और इस बार जो पेरिस ओलंपिक हुआ वहाँ पर भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया, टेनिस के ये खिलाड़ी हैं। और सबसे ज़्यादा उम्र में जो ओलंपिक में टेनिस खेल में मेडल, गोल्ड मेडल जीतने वाले ये खिलाड़ी बन चुके हैं। अगला क्वेश्चन, सविता पुनिया निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो ये वुमेन हॉकी टीम की गोलकीपर हैं या गोल को प्रोटेक्ट करने वाली खिलाड़ी हैं, तो ये हॉकी से रिलेटेड है, जब ये बीच-बीच में भारत की कैप्टनसी भी करती हैं। अगला क्वेश्चन, विग्नेश एन आर निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? आगे चेस देखकर आप समझ गए होंगे, ये शतरंज से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, स्मृति मंधाना किस खेल से संबंधित हैं? ये सबसे ज़्यादा भारतीय जो प्लेयर हैं उनमें सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली खिलाड़ियों में से एक है और सबसे ज़्यादा रन ये बनाती हैं, भारत टीम के लिए ओपनिंग करती हैं। इनका नाम स्मृति मंधाना है और ये वाइस कैप्टन भी हैं भारत की, भारतीय वुमेन टीम की, और ये क्रिकेट से संबंधित खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, आदित्य मित्तल निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो आदित्य मित्तल ये शतरंज से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, ज्योति यरारजी ये किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? तो ज्योति यरारजी ये जब जो स्टेपल्ड रनिंग होती है या एथलेटिक्स की फील्ड में आप इनको कह सकते हैं, रनिंग करती हैं, जब रुकावट वाली रनिंग रनिंग होती है उससे ये संबंधित खिलाड़ी हैं। ठीक, आगे बात करें। अगला क्वेश्चन, मनीषा कल्याण निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो मनीषा कल्याण ये फुटबॉल से जुड़ी हुई खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, बजरंग पुनिया चर्चाओं में रहे और भारत सरकार के साथ जब पहलवानों का या जितने भी कुश्ती खिलाड़ी थे उनका विद्रोह हुआ, विरोध हुआ, तो उसमें पुरुषों में ये खिलाड़ी ऐसे थे जो आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे थे, लेकिन ये पेरिस ओलंपिक में हार गए, जिसकी वजह से मेडल तो कुछ मिला नहीं, लेकिन चर्चाओं में रहते हैं। ध्यान रखिएगा, पहलवान है ये, ये कुश्ती के खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, स्वप्ना बर्मन निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो स्वप्ना बर्मन बर्मन ये हेप, हेप्टाथलीट हैं और ये अभी रिसेंटली में चर्चाओं में रही। अगला क्वेश्चन, अनाहत सिंह बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहती हैं, कम उम्र में बेहतरीन परफॉर्मेंस करती हैं और ये स्क्वैश खेलने वाली एक प्लेयर हैं। बहुत छोटी हैं, उसके बावजूद ये बहुत भारत को इंटरनेशनल लेवल पे इन्होंने रिप्रेजेंट इस खेल में करती हैं। अगला क्वेश्चन, दूती चंद निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो दूती चंद ये एक धावक हैं और बहुत ज़्यादा चर्चा होती है इनकी। अगला क्वेश्चन, दीपिका कुमारी निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो दीपिका कुमारी ये तीरंदाज हैं और अधिकतर जो इंटरनेशनल गेम्स होते हैं वहाँ पर ये मेडल्स जीतती हैं।
अगला क्वेश्चन, रवि कुमार दैया निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो रवि कुमार दैया ये कुश्ती से संबंधित हैं और भारत को टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने सिल्वर मेडल दिलवाया था। अगला क्वेश्चन, हिमा दास निम्न निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो हिमा दास ये भारत की धावक हैं और ये असम राज्य से भी बिलोंग करती हैं, काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में रहती हैं। अगला क्वेश्चन, साक्षी मलिक निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो साक्षी मलिक ये रिलेटेड है पहलवान और 2016 में जो रियो डी जेनेरियो में ओलंपिक हुआ था वहाँ पर भारत को दो मेडल मिले थे, एक पीवी सिंधु ने सिल्वर मेडल और एक दीपा मलिक ने मलिक ने ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया था। तो दीपा मलिक एक पहलवान है और अभी पहलवानों का जो सरकार के लिए सरकार के सरकार के खिलाफ या कह सकते हैं सरकार के एक जो उस समय पर सांसद थे उनके खिलाफ आंदोलन हुआ था, उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। संध्या गुरुंग निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो संध्या गुरुंग ये मुक्केबाज हैं, काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में रहती हैं। अगला क्वेश्चन, जयप्रकाश नौटियाल किस खेल से संबंधित हैं? तो जयप्रकाश नौटियाल ये पैरा शूटिंग से बिलोंग करते हैं। अभी रिसेंटली में इनको अवार्ड भी, द्रोणाचार्य अवार्ड भी प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन, तपन कुमार पाणीग्रही, तपन कुमार पाणीग्रही निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं, संबंधित कोच हैं? आंसर होगा ये तैराकी से संबंधित कोच हैं, द्रोणाचार्य अवार्ड इनको भी मिल चुका है। अगला क्वेश्चन, राज सिंह निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो राज सिंह ये कुश्ती से संबंधित खिलाड़ी हैं, ज़्यादा चर्चाओं में नहीं रहते लेकिन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, बिमल प्रफुल्ल ये निम्न में से घोष किस खेल से संबंधित है? तो जो जो बिमल प्रफुल्ल है, बिमल प्रफुल्ल घोष, इनमें से ये रिलेटेड है फुटबॉल से और फुटबॉल से खिलाड़ी जुड़े हुए हैं प्रफुल्ल। पीवी सिंधु बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहती हैं। पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित हैं? तो पीवी सिंधु ये बैडमिंटन से जुड़ी हुई खिलाड़ी हैं और इस बार जो पेरिस ओलंपिक हुआ उसमें इन्होंने भारत के ध्वजवाहक के रूप में कमल शरत के साथ पार्टिसिपेट किया था। इस बार इनको मेडल नहीं मिला है। अगला क्वेश्चन, साइना नेहवाल, साइना नेहवाल ये बैडमिंटन से जुड़ी हुई खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, सानिया मिर्जा किस खेल से संबंधित हैं? लगातार ये चर्चाओं में रही अपने जो पार, पारिवारिक जो इनके कारण थे उसकी वजह से, और ये टेनिस से जुड़ी हुई भारत की खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, सुनील बहादुर किस खेल से संबंधित हैं? तो सुनील बहादुर लॉन बाउल से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं, लॉन बाउल से जुड़े हुए खिलाड़ी। अगला क्वेश्चन, पीटी उषा निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो पीटी उषा एक धावक हैं और इस समय पर ये भारत को, भारत को, भारत की प्रेसिडेंट हैं इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन में। अगला क्वेश्चन, मिल्खा सिंह किस खेल से संबंधित हैं? मिल्खा सिंह का पिछले साल निधन भी हो गया था, ये धावक से जुड़े हुए हैं, इनके नाम पर एक फिल्म भी बनी है। अगला क्वेश्चन, दीपा कर्माकर ये किस खेल से संबंधित हैं? ये जिम्नास्ट से जुड़ी हुई खिलाड़ी हैं और टोक्यो ओलंपिक में फोर्थ पोजीशन इन्होंने हासिल की थी, ब्रॉन्ज मेडल से बिल्कुल जरा सा रह गई थी। अगला क्वेश्चन, अभिनव बिंद्रा किस खेल से संबंधित हैं? बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहते हैं अभिनव बिंद्रा और अभिनव बिंद्रा जिनको ओलंपिक एसोसिएशन ने जो पेरिस ओलंपिक हो रहा है उसमें सम्मानित भी किया। ये निशानेबाज से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं। भारत को 2008 में पहला इंडिविजुअल गोल्ड मेडल इन्होंने दिलवाया था। अगला क्वेश्चन, मैरी कॉम किस खेल से संबंधित है? तो मैरी कॉम जो कि भारत को, भारत, भारत को ओलंपिक में एक सपोर्टर के रूप में जाने वाली थी, लेकिन, लेकिन बाद में इनकी तबीयत जो तबीयत और जो स्थिति थी उसकी ख-, उस तबीयत खराब होने की स्थिति की वजह से इनकी जगह नारंग, पवन नारंग को यहाँ पर भेजा गया। लेकिन इनकी बात करें तो मुक्केबाजी से संबंधित ये खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, निखत जरीन किस खेल से संबंधित हैं? तो निखत जरीन ये मुक्केबाज हैं और लास्ट जो ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने भारत को मेडल भी दिलाया है। अगला क्वेश्चन, अंजू बॉबी जॉर्ज निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो अन्नू, अंजू बॉबी जॉर्ज ये लंबी कूद से संबंधित खिलाड़ी हैं और चर्चाओं में रहते हैं। मिताली राज निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो मिताली राज ये महिला क्रिकेटर रहीं, संन्यास ले चुकी हैं। महिलाओं के फील्ड में इनको सचिन तेंदुलकर की उपाधि दी गई है और ये भारत के लिए भारतीय वुमेन टीम और दुनिया में महिलाओं में सबसे ज़्यादा रन इन्होंने बनाए हैं। अगला क्वेश्चन, कर्णम मल्लेश्वरी निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो कर्णम मल्लेश्वरी ये भारत्तोलक करती हैं और बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहीं। भारत को इन्होंने मेडल सिडनी जो ओलंपिक 2000 हुआ था उसमें दिलवाया था। अगला क्वेश्चन, भावना पटेल किस खेल से संबंधित हैं? तो भावना पटेल ये पैरा एथलीट टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं और पिछले साल, पिछली बार जब टेन, ओलंपिक हुआ था टोक्यो में, उसमें इन्होंने पैरा एथलीट में, पैरा, पैरा ओलंपिक में भारत को मेडल दिलवाया था। अगला क्वेश्चन, सुनील छेत्री निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो ये रिटायरमेंट अभी इन्होंने रिसेंटली में ले लिया। ये फुटबॉल से संबंधित थे, संबंधित है और फुटबॉल के ये कैप्टन के रूप में इन्होंने काफ़ी लंबे समय भारत को, भारत की सेवा की है। अगला क्वेश्चन, भवानी देवी निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो भवानी देवी बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहती हैं, ये तलवारबाज से रिलेटेड खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, लवलीना बोरगोहेन निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो लवलीना बोरगोहेन ये मुक्केबाज हैं और भारत को टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने मेडल भी दिलवाया। अगला क्वेश्चन, मरियप्पन थंगावेलु निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो मर, मरियप्पन थंगावेलु ये एक प्रकार के पैरा ऊंची कूद करने वाले खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, टेक चंद निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो टेक चंद ये एक प्रकार के, ये भाला नहीं फेंकते, गोला फेंक प्लेयर हैं। तो गोला फेंक, गोला फेंकने वाले ये एक प्लेयर हैं। कौन से? गोला फेंकते हैं टेक चंद, और तो उसी के लिए चर्चाओं में रहते हैं। अगला क्वेश्चन, अभिषेक वर्मा निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो अभिषेक वर्मा निशानेबाज हैं और निशानेबाजी के लिए बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहते हैं। अगला क्वेश्चन, अंकिता रैना निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो अंकिता रैना टेनिस की ये खिलाड़ी हैं, बहुत ज़्यादा इनको जाना जाता है इस खेल में, इस फील्ड में परफॉर्म करने के लिए। सज्जन सिंह निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो सज्जन सिंह ये पहलवान है और ये पहलवानी के लिए प्रचलित हैं। अगला क्वेश्चन, लीका केसी निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो लीका केसी मुक्केबाजी के लिए प्रचलित हैं। अगला क्वेश्चन, अभिजीत कुंते निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो अभिजीत कुंते ये शतरंज से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, दविंदर सिंह गरचा निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो दविंदर सिंह गरचा ये हॉकी से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन, विकास कुमार निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो ये कबड्डी से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं। सी ऑप्शन बिल्कुल सही। अगला, सरपाल सिंह निम्न में से किस खेल से संबंधित हैं? तो सरपाल सिंह ये हॉकी से जुड़े हुए भारत के पूर्व खिलाड़ी हैं। अगला, सरकार तलवार निम्न में से किस खेल से संबंधित है? द्रोणाचार्य अवार्ड इनको मिल चुका है। ये क्रिकेट से संबंधित संबंधित है सरकार तलवार। अगला क्वेश्चन, अशान कुमार निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो अशान कुमार ये कबड्डी से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं, आपको प्लेयरों को डांटते हुए ये दिख जाएंगे। अगला क्वेश्चन, जीवन जोत सिंह तेजा निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो जीवन जोत सिंह तेजा ये संबंधित है किससे? तीरंदाजी से। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, दीपक पुनिया बहुत ज़्यादा चर्चाओं में रहते हैं, निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो दीपक पुनिया ये कुश्ती से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपसे अनुरोध करूंगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने कुछ दोस्तों तक वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।